मैं हूँ आपके साथ आईशी शर्मा हेडलाइन 24 न्यूज में आपका स्वागत है आए रूप करते हैं आज की तमाम ख़वरों पर मद्धपिदेश करमचारी मंच के सभी पदाधिकारी एवं करमचारी आज कम बंद कर एकतित होकर हर्ताल पर उतरे और साथ ही सभी करमचारी का यही कहना है कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती तब तक हम ऐसे ही आंदोलन करते रहेंगे मद्ध पिदेश कर्मचारी मंज के प्रांत अध्यक्षिर असोग पांडे ने बताया कि सासन के 62 विभागों में बर्तमान में एक लाग से अधिक पद रिक्त हैं उसमें नौका साही ने सीधी भरती करने करने ने लिया है जो की नियोचित नहीं है दस दस बीस बीस बर्सों से सास की विभागों में इस्थाई कर्मी संविधा कर्मचारी कंप्यूटर ओपरेटर आंगन बारिक कारकरताँ देनिक बेतन भोगी कर्मचारी के रूप में अपनी सेवां दे रहे हैं और सर्वुच नियालिया के सभी आदेश हैं कि सरकारी विभागों में काररत अनियमित करमचारी को रिक्त पदों पर नियमित नियुक्ति दी जाए लेकिन नौका साही इन संबर्ग के करमचारीयों को नियमित करने की बजह सीधी भरती कर रही है जो की निया संगत नहीं है यदि रिक्त पदों पर इस्थाई करमी संविधा करमचारी कंप्यूटर ऑपरेटर आंगन बारी कारकरताओं को नियमित नियुक्ति दी जाएगी तो कि सरकारी बासट बिभागों में रित एक लाग से अधिक पदों पर पहले 48,000 इस्थाई करमीयों संबीधा करमचारीयों दैनिक बेतन भोगी करमचारीयों कंप्यूटर ऑपरेटरों आंगन बारी कारकरताओं को नियमित नियुक्ति दी जाए उसके बास सीधी भरती की जा संबीधा करमचारीयों, रित गधाँ बेतन भोगीयों, कंप्यूटर ऑपरेटरों, आंगन बारी कारकरताओं को प्रतम नियुक्ति दिनंक से बरिश्थिता प्रदान का नियमित नियुक्ति दी जाए ताकि उक्ति संबर्भ के करमचारीयों को पुरानी पैंसनियोजना का प्रमुक मुद्दा यह है कि प्रदेश के सास्की 62 विवागों में एक लाग से अधिक पद रिखते हैं तिती शेणी और चतु शेणी के उन पदों पर नोकर साही और सरकार मिलकर सीधी भर्ती करना चाह रही है जबकि दद्दस बीद बीद साल से हमारे इस्ताई कर्मी देनिक वेतन भोगी कंप्यूटर आपरेटर अपनी सेवाएं विवागों में दे रहे हैं और सुप्रीम कोट का भी आदेश है कि आ नीमित करम चारी को सबसे पहले रिक्त पदों पे नीमित किया जाए एक लाग से अधिक पद हैं उन पदों पे सबसे पहले इस्ताई कर्मियों को नीमित किया जाए कंप्यूटर आपरेटरों को नीमित किया जाए एडिपद बचते हैं तो आप भर्षीरी भर्ती करिए लेकिन सबसे पहले हमारे 47 wenn द.... इसना का लाब दीजिए पूरानी पृतम न्युक्टि दिरांग से वहिना के वहिस्ता दीजिए और अंदोलन का आज पतम चरण है दूसरा चरण है क्योंकि पहले चरण में हमने 50,000 पोस्ट कार्ड मुक्मंत्री को भेजे हैं दूसरे चरण में आज आम सभा करके सरकार को हम यह वताना चाह रहे हैं कि सरकार को बिद्नातो इनको नीमित इस्ताई कर्मियों को नीमित करने मे कि भार आएगा, और सरकार को योग और अन्भवी करमचारी भी मिल जायेंगे। इसी मांग को ले और आज यह आमसभा का आयोजन रखा है, और करमचारी मंच निसंकौ्त लिया है, निर्णे लिया है, कि जब तक हमारे करमचारियों को निमित निवक्ती नहीं मिल जाती तब तक हम निरंतर संगर्ष जादी रखेंगे